नमस्कार दोस्तों, हॉक्फिट नीज में आप सभी का स्वागत है लंबे वक्त से मदर्सों में हो रही फंडिंग को लेकर सवाल खड़े होते रहते हैं लेकिन अब इस मामले में बिल्कुल नया रुख सामने आ चुका है आपको बता देते हैं कि कई मौकों पर भी देश भर के कई मदर्सों में आतन की संगठनों से फंडिंग के मामले भी सामने आए हैं सरकार की दलील यह है कि मदर्सों में फाइनेंशल ट्रांस्पिरेंसी के लिए ये सर्वे बेहस ज़रूरी है यूपी के अल्पसंख्यक मामलों के राज्यमंत्री दानिश आज़ाद अंसारी की माने तो मदर्सों के सर्वे से किसी को भी घबराने की अवश्यक्ता नहीं है किसी भी मदर्से पर सरकार बुलोजर चलाने का कोई प्लान नहीं बना रही है और जो लोग सोशल मीडिया पर इस तरीके की बाते फैलाना चाहरे हैं उनको ये समझना होगा कि सरकार की मनिशा बिल्कुल एक लियर और ट्रांस्पेरेंट मैनेजमेंट की है अब सरकार ये जानना चाहते है कि मदर्सों में स्थितियां क्या है बच्चों की पढ़ाई की क्या विवस्था है शिक्षकों की तनुखा कैसे मिल रही है हम बच्चों को बुनियादी सुविधाय देना चाहते हैं ऐसा कहना है यूपी सरकार के अलसंखेक मामलों के मिनिस्टर का अब योगी सरकार की प्रदेश में गैर मानेता प्राप्त मदर्सों के सर्वे का जो आदेश जारी करने के बाद नया बखिडा शुरू हो चुका है एक तरफ जहां वेपक्ष और कुछ मुस्लिम संगठों ने सरकार की नियत पर सवाल खड़े करे हैं तो वहीं सरकार इसे मदर्सों और उनमें तालीम लेने वाले बच्चों के हित में बता रही है अब आखिर सवाल यह है कि योगी सरकार को मदर्सों के सर्वे की जरूरत क्यों पढ़ी क्या इसमें कोई राजनीतिक स्वार्थ चिपा हुआ है या फिर कोई और बचा है दरसल लंबे बक से मदर्सों में हो रही फंडिंग को लेकर सवाल खड़े होते रहे हैं और कई मौकों पर देश भर के कई मदर्सों में आतंकी संगठनों से फंडिंग के मामले भी सामने आए हैं अब अगर सरकार की बंशा सही है तो फिर बवाल के मचा है तो आपको बता देते हैं कि यूपी में करीब सोले हजार से भी ज्यादा गैर मान्यता प्रात मदर्से हैं जो कि सरकार से फंड नहीं लेते बलकि चंदे या फिर धार्मिक संगठनों की मदर्से चल रहे हैं आप जानते हैं कि भारत में साउडी से लेके तमाम कई ऐसे देश हैं जो इसलाम के नाम पर भारत के अंदर शिक्षा देने के लिए कई मदर्सों को फंडिंग करते हैं और कई बार उनके क्या नतीजे निकले हैं वो आपने कई आतंगवादी घटनों में भी देखे हैं अब इन मदर्सों में कई लाख बच्चे भी तालीम लेते हैं तंजीम उलेमा इसलाम के राश्ट्रे महासेचिव मौलाना शहाब उद्दीन रिजवी बरेलवी का कहना है इतने लंबे नाम होते हैं कि बुलन नहीं मुश्किल हो जाता है खैर कि मदर्सों के सर्वे कराए जाने पर उन्हें कोई आपती नहीं है लेकिन यूपी में मदर्सों के सर्वे कराने का मकसद मुसल्मानों को जहनी तोर पर परिशान करने के लावा और कुछ भी नहीं है तो जो लोग ऐसा सोच रहे हैं उनके लिए सरकार का ये जो स्टेटमेंट है मैनौरिटी मिनिस्ट्री के तरफ से वो अपने आप में एक करारा थप पड़ है मदर्सों के सर्वे पर जारी सियासत के बीच सबसे बड़े मुसलिम संगठन दारूलूम देवबंद योगी सरकार के फैसले के समर्थन में उतर आया है अब दारूलूम ने मदर्सों के सर्वे के फैसले को बिल्कु सही ठहराते हुए इसे मदर्सों के हित में बताया है जोस बिलाई है या क्या बुल्डोजर का वादा किया है वो कहीं न कहीं अकल ठिकाने आ रही है उन लोगों की जो लगातार जहर उगर ले थे अब आपको बता देते हैं कि जमीयत उलेमा ये हिंद के धक्ष मौलाना अर्शद मदनी जो सरकार के समर्थन में समय साथ खड़े नजर आ रहे हैं मदनी के मुताबिक अगर बात करें तो उनका कहना है कि हम सरकार के सर्वे कारिया की तारीफ करते हैं तो फिर ये कौन लोग है जो मुस्लिम समाज के बड़े-बड़े लीडरान है वो भी अगर इसका समर्थन कर रहे हैं तो वो कौन है कहीं ये कुछ विप लेकिन एक बार उस मदर से में आने के बाद फिर जो दिमाग जिस तरीके से बंद कर दिया जाता है क्योंकि उनको साइंस की, मैथमेटिक्स की और जेनरल नौलेज की कोई बाते नी सिखाई जाती है तो कहीं न कहीं उससे बच्चों का जो एज्यूकेशनल स्पेक्ट्रम है वो दायरा बहुत छोटा हो जाता है खैर ये उनकी अपनी कम्यूनिटी की बात है वो चाहे कुछ भी पढ़ाएं लेकिन कुछ भी पढ़ाने के नाम पे ऐसा नहीं हो सकता ना कि कुछ भी पढ़ाएं आप समझने में क्या कह रहा हूं जी हां तो कॉमेंट में अपनी राय जरूर लिखें इस वीडियो के बारे में अभी के लिए के वाले इतना ही जै हिंद जै भारत नमस्कार